इन तित्यूं का लाख लेना ना भूले 27 मार्च कामदा एकादशी इस व्रत से ब्रह्म हत्यादी पापों तथा पिसा चत्वादी दोशू का नाश हो जाता है 3 अप्रेल मंगलवारी चतुर्थी शाम 4 बचकर 44 मिनट से 4 अप्रेल सुर्योदे तक 12 अप्रेल वरूथनी एकादशी यवरत सौभाग्य भोग मोक्ष प्रदायक होता है इससे विद्यादान का तथा 10 हजार वर्षूं की तपस्या के समान फल मिलता है इसका महात्म सुनने वपढ़ने से 1000 गोधान का फल प्राप्त होता है 14 अप्रेल संक्रांती पुलिकाल सुर्योदे से 2 पहर 2 बचकर 11 मिनट तक इस समय किया गया जब तप वध्यान कई गुणा फल दाई होता है 16 अप्रेल सोमवती अमवस्या सुर्योदे से सुबह 7 बचकर 27 मिनट तक सोमवती अमवस्या के दिन तुलसी की 108 परिक्रमा करने से दरिद्रता मिट जाती है 18 अप्रेल अक्षे तृतिया पूरा दिन शुब महूरत है त्रेता युगादी तिथी अक्षे तृतिया को दिये गए दान ये गए स्नान जब तप वध्या हवन आदी कर्मों का शुब और अनंत फल मिलता है युगादी तिथियों में स्नान दान पुन्निप जब हवन से अनंत फल की प्राप्ती होती है पूज बापुजी के जीवन उपदेशो और योग लिलों पर आधारित आध्यात्मिक मासिक वीडियो मैगजिन रिशी दर्शन पाएं अपने एंडरोईट फोन पर जिसमें आप पाएंगे पूज बापुजी की ज्यान भक्ती योग से संपन्न अमरित्वानी शास्त्रों का गूड रहस्य व्रत त्योहारों का आध्यात्मिक महत्वर बापुजी के कहीं नप्राप्त होने वाले दुलब सत्संग, संकीर्तन और हर रितु में स्वस्त रहने के उपाएं पूज बापुजी के मंगल में दर्शन वसंदेश, आश्रम वसमीती ओद्वारा चलाए जा रहे सेवाकारिया और कैसे गुरुक्रिपा से पाते है भग्त, सब कुछ इजी साइन अप, मोबाइल पर ही हर महिने रिशी दर्शन को डाउनलोड अत्वा प्ले करें इजी पेमेंट और इजी मेंबर्शिप